इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
बैक्सिन का hydrocotyle asiatica mother tincture Q अंतरालीय सूजन और किसी भी हिस्से में सेलुलर प्रसार, हाइपरट्रॉफी और संयोजी ऊतक की अवधि के लिए फायदेमंद है। अल्सर न होने पर यह कुष्ठ रोग और ल्यूपस को प्रबंधित करने में मदद करता है। ये गर्भाशय के अल्सर, सीधी मुद्रा बनाए रखने में कठिनाई और बहुत अधिक पसीने के लिए सहायक है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह एपिडर्मिस की अत्यधिक मोटाई और एक्सफोलिएशन के लिए सहायक हो सकता है। दो, यह उन विकारों में फायदेमंद है जो किसी भी हिस्से में अंतरालीय सूजन और सेलुलर प्रसार को प्रदर्शित करते हैं। तीन, अल्सर न होने पर यह कुष्ठ रोग और ल्यूपस के प्रबंधन में सहायक हो सकता है। चार, ये संयोजी ऊतक की अतिवृद्धि और अवधि के लिए उपयोगी है। पाँच, ये धड़ और हाथ पैर, हथेलियों और तलवों पर सोरायसिस जायरेटा के लिए भी सहायक हो सकता है। छह, ये खुजली के लिए उपयोगी है, विशेषकर तलवों पर।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।